Hello and welcome to KG Club Education. आज हम लोग BHIC 101 के यूनिट टू को देख रहे हैं, जिसमें पढ़ने के लिए है Prehistoric Period. इसे हम लोग आज देखेंगे। आज हम लोगों को इसमें क्या-क्या देखना है वो अगर देख लें तो ऑब्जेक्टिव इंट्रोडक्शन का तो खैर, अ, कोई बात नहीं, ये तो ठीक है। उसके बाद है नॉमेनक्लेचर पढ़ना है, बर्थ ऑफ प्री हिस्ट्री देखना है कि प्री हिस्ट्री जो शब्द है ये एक्चुअली कब पहली बार यूज़ किया गया। ज्योग्राफिकल फीचर ऑफ इंडिया, छोटे-छोटे टॉपिक हैं ये सब, इसे डील कर लेंगे। Phases within the Indian Palaeolithic and dating, ये देख लेंगे। And archaeological record for Palaeolithic, हम लोग ये देख लेंगे। इतना ये छोटे टॉपिक हैं जिसे आज आज हम लोग कवर कर लेंगे। बाकी जो बचेगा वो बचेगा lower Palaeolithic, middle Palaeolithic, upper Palaeolithic. ये पैलियोलिथिक पीरियड का टाइम हो गया, इसे एक वीडियो में कोशिश करेंगे पूरी करने की। फिर बचेगा मीजोलिथिक, और इस यूनिट में बस यही दो पढ़ना था, एक पैलियोलिथिक पढ़ना है, एक पैलियोलिथिक और एक मेजोलिथिक पढ़ना है इस, अ, अ, चैप्टर में। नेक्स्ट यूनिट जो आएगा यूनिट थ्री, तो यूनिट थ्री में हम लोग नियोलिथिक को डिटेल से पढ़ेंगे क्योंकि नियोलिथिक बहुत ही लंबा चैप्टर है, अच्छे से समझेंगे। तो चलिए आज क्या-क्या पढ़ना है देख लेते हैं। इंट्रोडक्शन में क्या कह रहा है वो अगर एक नज़र में हम लोग देख लें, अ, तो इसमें कह रहा है कि मैन, मेंस का बायो मतलब ह्यूमन एवोल्यूशन होता है दो तरीके से होता है। एक बायोलॉजिकल होता है एवोल्यूशन जो होता है जिस तरीके से, तो I hope कि आप लोग बायोलॉजिकल एवोल्यूशन समझ रहे होंगे। एवोल्यूशन मतलब हो गया, अ, अगर मैं एक सिंपल टर्म में कहूँ कि कैसे कोई भी, कैसे एक ह्यूमन बीइंग एक मंकी से, मंकी नहीं कहते हैं, ऐप कहते हैं, एक ऐप से, ऐप से ये ट्रांसफॉर्म होते हुए एक ह्यूमन बीइंग बन गया। क्या बन गया? Human being. यही क्या है? एवोल्यूशन है। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? एवोल्यूशन बोलते हैं। तो ये, ये जो एवोल्यूशन हुआ, जो ऐप से ह्यूमन बीइंग बना, और फिर ह्यूमन बीइंग में जो एवोल्यूशन हुआ और वो फिर और ज़्यादा एडवांस होता चला गया, वही इस जगह कह रहा है कि वो दो तरीके का होता है। ठीक, एक हुआ बायोलॉजिकल एवोल्यूशन। बायोलॉजिकल एवोल्यूशन में क्या होता है, तो जितने भी जेनेटिक गुण हैं या शरीर का जो स्ट्रक्चर है उसमें जो बदलाव आया, जैसे पहले चार पैर पे चलते थे, अब ऐप, ऐप चार पैर पे चलते थे, अब जब, आ, ह्यूमन बीइंग बनना शुरू हुआ, ह्यूमन बीइंग बनना शुरू हुआ तो ये बाईपेडल मतलब दो पैर पे चलना शुरू कर दिया। ये बायोलॉजिकल एवोल्यूशन हुआ।
उसके साथ साथ क्या होता चला गया, कल्चरल एवोल्यूशन। कल्चरल एवोल्यूशन ढेर तरीके का हो सकता है। आ, किस तरीके से रहता है आदमी, रहने का तरीका, आ, किस तरीके से ग्रुप में अपने आप को पेश करता है, आ, किस तरीके का उसका रोज़मर्रा का ज़िंदगी है, ये सब कल्चरल और साथ में अगर एक शब्द कहें तो सोशल भी इसमें जुड़ जाएगा, ये एवोल्यूशन को दर्शाता है। तो इस तरीके का एवोल्यूशन क्या हुआ है, इंसान में हुआ है। इंट्रोडक्शन में ये बात कही जा रही है। उसमें एक और इंपॉर्टेंट बात कही गई है, आप यहाँ अगर देखेंगे, इस जगह देखिए कि एंसेस्टर जो हैं हमारे, ह्यूमन एंसेस्टर, ठीक, हमारे एंसेस्टर कौन थे, ऐप थे। वो ऐप लाइक थे, मतलब लंगूर, चिंपैंजी जिसको कहते हैं, उसके जैसे थे। जर्नी आगे बढ़ती गई, ठीक, जर्नी आगे बढ़ती गई, आ, कब से कब, तो 2.5 मिलियन ईयर्स एगो। वैसे ये सब डाटा ज़्यादा ध्यान में नहीं रखना है, बस जानने के लिए है कि 2.5 मिलियन ईयर्स एगो में क्या हुआ था, तो हमारे एंसेस्टर क्या थे, बंदर थे। वो आगे डेवलप करते गए और बाद में बाय पैडल हो गए। क्या हो गए, बाय पैडल हो गए, मतलब दो पैर पे चलने वाले ऐप बने और फिर उसके बाद आगे ह्यूमन बीइंग्स बनते चले गए। इस तरीके का हुआ। इसी सब टाइम में जब चार पैर से दो पैर पे आना शुरू हुए, एक और चीज़ है जिसे हम क्रैनियम कैपेसिटी बोलते हैं। क्रैनियम कैपेसिटी क्या होता है, हमारा जो ब्रेन होता है, ब्रेन का जो लला, ये जो पूरा सर होता है, पूरा गोल सा ऐसा करके, ये हमारे आंखें हो गए, ये मैं क्या बना रहा हूँ, ये मैं आ, वो बना रहा हूँ, स्केलेटन बना रहा हूँ, ठीक। तो ये जो क्रैनियल है, इस क्रैनियल कैपेसिटी में ढेर सारे चेंजेस देखने को मिले। तो पहले ये छोटे हुआ करते थे, स्मॉल। जैसे जैसे बायोलॉजिकल एवोल्यूशन होता गया, अभी जो हम लोगों का सर है वो कैसा हो गया, ये बड़ा हो गया। तो क्रैनियल कैपेसिटी क्या हो गया, बड़ा हो गया। क्रैनियल कैपेसिटी भी धीरे धीरे क्या हुआ, बड़ा हो गया। और जैसे जैसे क्रैनियल कैपेसिटी बड़ा होगा, उससे क्या होगा कि सोचने समझने की क्षमता, चीज़ों को सीखने की क्षमता वो ज़्यादा आएगी। तो ये सारे परिवर्तन क्या हुए, इंसान में आए और वही एवोल्यूशन के अंदर आता है। जब क्रैनियल कैपेसिटी की बात अभी हमने की कि कैसे ब्रेन बड़ा होता चला गया, एनलार्ज होता चला गया, तो इसके साथ साथ देखिए इंसान ज़्यादा सीखने समझने लगा। तो इस चक्कर में उन्होंने अब क्या शुरू कर दिया, टूल्स बनाना शुरू कर दिया, ठीक। जो भी नेचुरल मटेरियल था, स्टोन वेस्टोन जो भी होता था, पेबल्स, फ्लक्स, ये सब को मिला करके वो औजार बनाना शुरू कर दिया, औजार बनाना शुरू कर दिया, ठीक। तो ये क्या था, ये सोचने की क्षमता जब विकसित होने लगी तो ये सब चीज़ दिखना शुरू हो गया।
तो इसी में आगे हम लोग औजार खास करके, खास करके टूल्स को लेकर के, खास करके टूल्स और टूल्स से डिपेंड किया क्या चीज़, लाइवलीहुड। टूल्स से डिपेंड किया लाइवलीहुड। तो टूल्स किस तरीके का किस पीरियड में बनाया गया उसी से क्या किया गया, तो पीरियड को डिवाइड किया गया। स्टोन एज कहा गया, ब्रॉन्ज एज कहा गया, आयरन एज कहा गया। जब पत्थर के औजार बनते थे तो स्टोन एज कहलाते थे। जब आगे चल के ब्रॉन्ज का आविष्कार होता है तो फिर ब्रॉन्ज एज वाले हथियार देखने को मिलते हैं, तो वो ब्रॉन्ज हथियार मिलना शुरू हो गया। तो लाइवलीहुड चेंज होता गया जिस तरीके से टूल्स बनता बनना शुरू हुआ। अब जैसे आप सोचिए, पहले पहले अगर अ, मोटा टूल होता होगा पत्थर जैसा, पत्थर से हाथ, पत्थर को हाथ में उठा के किसी जीव को मारने में काफ़ी मुश्किल जाते थे। धीरे धीरे फिर अब उस वक्त किस तरीके का परिवेश होगा आप समझ सकते हैं कि खाना किस तरीके का कच्चा खाना खाता होगा, अच्छे से कटा हुआ खाना नहीं खा पाता होगा, ज़्यादा दिक्कतें आती होगी। फिर टूल्स में मॉडिफिकेशन हुआ और देखा जाता है कि नियोलिथिक पीरियड तक आते आते टूल्स काफ़ी शार्प हो गया, जिससे वो दूर से भी शिकार कर सकता था, मांस को चॉप कर सकता था, अच्छे से पका सकता था। बाद में आग की भी खोज हुई, तो ये सब आगे बाद में हम लोग देखेंगे। तो टूल्स, यहाँ हम ये जानेंगे कि टूल्स ने लाइवलीहुड को क्या किया, अफेक्ट किया। टूल्स ने लाइवलीहुड को अफेक्ट किया। अब आगे हम बात करते हैं नॉमेनक्लेचर को। तो ये नॉमेनक्लेचर में जो भी बातें कही गई हैं, एक बार आप उसे देख लें। तो पिछले लेक्चर में शायद हमने प्री हिस्ट्री क्या होता है, प्रोटो हिस्ट्री क्या होता है, हिस्ट्री क्या होता है, ये सर ये सारी बातें हमने डिस्कस किया है। अगर आप लोगों ने पिछले वीडियो को नहीं देखा तो कोशिश करिए देखने की, हेल्पफुल रहेगी। तो यहाँ पे कुछ हाईलाइट किया हुआ जो चीज़ है वो ये है कि प्री हिस्ट्री सबसे पहले आया। प्री हिस्ट्री कब आया? जब जब हिस्ट्री का कोई भी लिटरेरी सोर्स नहीं मिलता है, मतलब लिखा हुआ प्रूफ जिसका नहीं है वो प्री हिस्ट्री है। प्रोटो हिस्ट्री वो हो गया कि लिखा हुआ चीज़ तो है, लिटरेरी सोर्स तो है, लेकिन उसे पढ़ा नहीं गया, वो प्रोटो हिस्ट्री जैसे हड़प्पा हो गया। एक हो गया हिस्ट्री। अब हिस्ट्री में आर्कियोलॉजिकल सोर्स भी मिलेगा और लिटरेरी सोर्स भी मिलेगा, जबकि प्री हिस्ट्री में सिर्फ और सिर्फ आर्कियोलॉजिकल सोर्स मिलेगा। प्रोटो हिस्ट्री में आर्कियोलॉजिकल सोर्स अपहेल्ड कर जाता है, ये इसकी ज़्यादा ज़रूरत हो जाती है। तो ये सब का एक अपना टाइम पीरियड रहा और इसी सब टाइम में कहीं पे एग्रो पास्चरल नियोलिथिक कल्चर देख, चालको चालकोलिथिक कल्चर देखने को मिलता है। ये सारी बातें आगे अच्छे से डिटेल से पढ़ने के लिए है। तो इस पॉइंट में जो बातें कही गई हैं नॉमेनक्लेचर को लेकर के, जैसे ये स्टोन एज सब हो गया, ब्रॉन्ज एज हो गया, आयरन एज हो गया, फिर यहाँ पे पैलियोलिथिक, मीजोलिथिक, नियोलिथिक एज हो गया, ये सब का एक चार्ट हम बनाते हैं। इस चार्ट को आप लोग नोट कर लीजिए और इस चार्ट को आप समझने की कोशिश करिए और इसे ध्यान में रखिए। आगे ये चीज़ पढ़ने को, बस यही चीज़ पढ़ने को है यूनिट, इस यूनिट में और नेक्स्ट यूनिट में।
तो चलिए एक बार हम लोग उस चार्ट पे चलते हैं और उसे बना सो समझने की कोशिश करते हैं। तो क्या-क्या आज हम लोगों को देखना है, जो नॉमेनक्लेचर की बात कही गई है ना, तो समय का नाम किस तरीके से पड़ा वो हुआ नॉमेनक्लेचर। तो सबसे पहले जब स्टोन से लोग स्टोन का यूज़ करते थे, जो सबसे लंबा काल भी रहा है, तो वो हो गया आपको स्टोन एज, वो हो गया स्टोन एज। नोट करते जाइएगा। उसके बाद फिर स्टोन एज से आगे बढ़ा और फिर क्या हुआ तो आगे और डिस्कवर हुआ, नया एज आया, उसको हम लोग बोलते हैं ब्रॉन्ज एज, ब्रॉन्ज एज, ठीक। इसके बाद फिर आगे जब आयरन की खोज हुई सिक्स हंड्रेड बी सी के आसपास, तो वो आपको हो गया आयरन एज। हम लोगों ने पिछले फर्स्ट लेक्चर सब में हम लोगों ने जाना था कि स्टोन एज, आयरन एज कहीं पे किस पीरियड, किस जगह किस पीरियड में चल रहा था, किस जगह किस पीरियड में चल रहा था, हमने डिस्कस करा हुआ है। अब हम लोग देख रहे हैं कि जब स्टोन का यूज़ किया जा रहा था, जब स्टोन का यूज़ किया जा रहा था तो वो तो उस एज को स्टोन एज कहा गया है। उसके बाद फिर जब ब्रॉन्ज का आविष्कार होता है, कांसा, तो फिर ब्रॉन्ज एज आया। उसके बाद फिर आयरन एज आया, जब आयरन लोहे की खोज हुई। अब यहाँ पे फर्दर डिवीजन और हो जाता है, क्योंकि स्टोन एज, स्टोन एज सबसे लंबा पीरियड रहा है, तो ये कई भागों में टूट गया। स्टोन एज को भी हम फर्दर तीन भाग में बांटते हैं, ठीक। स्टोन एज में, स्टोन एज को भी फर्दर दो भाग में बांटते हैं, जैसे एक हो गया आपको पैलियोलिथिक, पैलियोलिथिक एज, दूसरा हो गया आपको मेजोलिथिक एज, मेजोलिथिक एज। ये सब में अलग-अलग टूल्स बनते थे, ये ध्यान रखिएगा। और ढेर सारे मॉडिफिकेशंस लाइफ स्टाइल पे देखने को मिला था। और एक हो गया नियोलिथिक एज। ये सब नॉमेनक्लेचर है जो वहाँ पे हमने पैराग्राफ देखा, तो मैं उसे एक सटीक तरीके से आप लोगों को समझा देता हूँ चार्ट के माध्यम से। तो स्टोन एज, हम लोगों ने स्टोन एज देखा, ब्रॉन्ज एज देखा और आयरन एज देखा। उसके बाद स्टोन एज फर्दर डिवाइड होता है पैलियोलिथिक में, मेसोलिथिक में और नियोलिथिक में। पैलियोलिथिक जो पहले, लिथिक मतलब पत्थर होता है, इतना याद रखिए, स्टोन। लिथिक मतलब क्या होता है? स्टोन, इसलिए लिथिक आ गया। तो पैलियोलिथिक जब पहले, जब शुरुआत हुई थी औजार बनाने का, परंपरा जब शुरू हुआ था, तो वो पैलियोलिथिक काल का है। फिर आया मेसोलिथिक, जब टूल्स में और ज़्यादा मॉडिफिकेशन हुआ, टूल्स और ज़्यादा अच्छे तरीके से बनाने लगे, वो मेसोलिथिक हो गया। फिर आया नियोलिथिक।
फिर आया आपका एक सेकेंड, तो हम लोगों ने पैलियोलिथिक देखा जब शुरुआत हुई टूल्स बनाने की, टूल्स में और मॉडिफिकेशन हुआ तो मेसोलिथिक आ गया, और ज़्यादा अच्छा सा जब टूल्स बनना शुरू हो गया, छोटे छोटे इफेक्टिव टूल्स बनने शुरू हो गए, तो वो नियोलिथिक हो गया। तीन पीरियड में स्टोन एज फर्दर डिवाइड हुआ। अब इस स्टोन एज में पैलियोलिथिक जो इम्पोर्टेंट है, जो जो स्टोन एज बहुत लंबे साल तक चला, लंबे काल तक चला, उसके बाद ये तीन फर्दर डिवीजन हुआ। स्टोन एज में पैलियोलिथिक लंबे समय तक चला, इसलिए पैलियोलिथिक को भी हम तीन भाग में डिवाइड करते हैं। ज़्यादा नहीं घबराना है, समझ लेना है, आराम से आप लोग कर लेंगे। फिर पैलियोलिथिक जो कि स्टोन एज का ही एक पार्ट है, इसे भी तीन भाग में डिवाइड किया गया। एक हो गया आपको लोअर पैलियोलिथिक, लोअर पैलियोलिथिक, एक हो गया आपको मिडिल पैलियोलिथिक, मिडिल पैलियोलिथिक, और एक हो गया आपको अपर पैलियोलिथिक, अपर पैलियोलिथिक। ये है पूरी की पूरी चार्ट, पूरी की पूरी नॉमेनक्लेचर जो आप लोगों को जानना था। अब इसमें अगर मैं बात करूं तो पैलियोलिथिक एज को अगर हम डिवाइड करें, क्योंकि सबसे पहले तो हम स्टोन एज पढ़ रहे हैं, स्टोन एज जब शुरू हुआ होगा तो वो पैलियोलिथिक एज होगा, क्योंकि स्टोन एज का सबसे पहला खंड यही है पैलियोलिथिक। और जब पैलियोलिथिक शुरू हुआ होगा तो लोअर पैलियोलिथिक शुरू हुआ होगा, ठीक। उसके बाद फिर मेजोलिथिक, नियोलिथिक आया होगा, फिर ब्रॉन्ज एज आया, फिर ब्रॉन्ज एज आया होगा और फिर आयरन एज आया होगा। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि लोअर पैलियोलिथिक का जो काल है, जो समय है, टाइम पीरियड जो हम कहेंगे, वो जैसा हर बुक में अलग-अलग दिया गया है। तो यहाँ अगर आप एक नॉर्मल सा व्यू ले लें तो लोअर पैलियोलिथिक जो था वो था आपको पाँच लाख से लेकर के पाँच लाख से लेकर के पचास हज़ार बीसी तक, ठीक, पाँच लाख से पचास हज़ार बीसी तक लोअर पैलियोलिथिक था। मिडिल पैलियोलिथिक फिर आया, ये आपको हो गया पचास हज़ार से पचास हज़ार से चालीस हज़ार, पचास हज़ार से चालीस हज़ार मिडिल पैलियोलिथिक हो गया। और चालीस हज़ार बीसी से दस हज़ार बीसी तक की अगर हम बात करें कि चालीस हज़ार बीसी बीसी से दस हज़ार बीसी तक ये आपका अपर पैलियोलिथिक आ गया। जब ये समय ख़त्म होता है, मतलब पैलियोलिथिक ख़त्म हो जाता है, क्योंकि पैलियोलिथिक का ही ये तीन पार्ट था। उसके बाद आता है मेसोलिथिक। मेसोलिथिक पीरियड फिर दस हज़ार से आपको लगभग आठ हज़ार, और उसके बाद फिर नियोलिथिक पीरियड आ जाता है।
जब मेजोलिथिक खत्म हो जाता है, नियोलिथिक खत्म हो जाता है, तब आता है आपको ब्रॉन्ज एज। और ब्रॉन्ज एज का जो काल था वो आपको तीन हज़ार तीन हज़ार से लेकर के पंद्रह सौ बीसी तक देखने को मिलता है। और आयरन एज उसके बाद आता है। आयरन एज को हम लोग जनरली कहीं तो बारह सौ कहा जाता है, तो हम लोग हज़ार से हज़ार से छः सौ B C E, six hundred, छः सौ बी सी ई तक हम आयरन एज को कहते हैं। I hope कि आप लोग समझ लिए होंगे, अगर नहीं समझे होंगे तो आप रिवर्स करके वीडियो को बार बार सुने, ये आपको समझ में आ जाएगा। तो ये हो गया पूरी की पूरी नॉमेनक्लेचर जो कि आपको उस पैराग्राफ में दिया गया था। वहाँ हम लोग चलते हैं। हम्म, यहाँ पे वो सब, वो सारी बातें कही गई हैं। आप लोग को अगर बुक है तो पढ़ें, बाकी जितना था पढ़ने को वो सब मैंने यहाँ पे बता दिया। बाकी की जो कुछ पॉइंट है जैसे cultivation of crop, urban civilization, town planning, bronze technology, ये सब आगे तो हम लोग देख ही लेंगे, आ, वो सारी इसमें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अब बात हो रही है यहाँ पे कि बर्थ ऑफ Prehistory, मतलब बर्थ ऑफ Prehistory जब बात आ रही है तो यहाँ कहने का मतलब ये है कि Prehistory जो एक टर्म है ये कब से आ, जानने को मिला। तो ज़्यादा इसमें याद रखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी जान लेते हैं कि 1859, 1859 में क्या हुआ तो एक फॉसिलाइज्ड बोन मिला, मतलब वो हड्डी जो फॉसिल फॉसिलाइज्ड था, बहुत पुराना दबा हुआ था, स्टोन में दबा हुआ था। स्टोन में अगर कुछ दब गया, उसमें फंस गया तो वो फॉसिल कहलाता है। ये छोटा सा टर्म है, आप लोग ध्यान में रखिएगा। तो वो बोन को जब सर्वे किया गया तो पता चला कि ये उस वक्त का है जिस वक्त हिस्ट्री मतलब बहुत पुराना है, तो वो Prehistory टर्म उसको दिया गया कि वो टर्म जिस वक्त का हम लोगों के पास लिटरेरी सोर्स तो नहीं है, उससे पहले का ही होगा, तो जा कर के Prehistory टर्म आना शुरू हुआ। एक और है जॉन ल्यूबॉक। जॉन ल्यूबॉक की का नाम आप लोग याद रखेंगे। इन्होंने एक बुक था इनका प्री हिस्टोरिक टाइम, इन्होंने इस बुक को लिखा और इसमें उन्होंने Prehistory टर्म का उपयोग किया 1865 में। और इन्होंने दो टर्म दिए, एक पैलियोलिथिक, अभी हमने पढ़ा था कि पैलियोलिथिक ओल्ड स्टोन एज था, और नियोलिथिक न्यू स्टोन एज। ये भी मैं आप यहाँ देखिए, पैलियोलिथिक, मेजोलिथिक और नियोलिथिक। तो ल्यूबॉक ने क्या किया, पैलियोलिथिक टर्म दिया मतलब ओल्ड स्टोन एज, और नियोलिथिक टर्म दिया न्यू स्टोन एज। ठीक, तो उन्होंने मेजोलिथिक टर्म नहीं देखा। बाद में और जब रिसर्च हुई तो फिर बाद में मेजोलिथिक टर्म को भी ऐड किया गया। ठीक, Palaeolithic, old stone age, Mesolithic, बीच वाला जो काल रहा होगा वो नियोलिथिक, न्यू स्टोन एज। ये आप लोग समझ लिए होंगे क्योंकि लिथिक का मतलब होता है स्टोन।
तो यहाँ हम लोगों ने बर्थ ऑफ प्री हिस्ट्री एक छोटा सा था, उसे भी हम लोगों ने देखा। एक और चीज़ है जो यहाँ पे देखने के लिए है वो है आ, कि thanks to the cultural sequence from the cave, क्या कह रहा है, जूम कर दूँ अगर मैं तो, thanks to the cultural sequence from the cave and open air site in France, three phase were recognised within the Palaeolithic, lower, middle and upper. कि एक जग कंट्री है हमारा फ्रांस, फ्रांस में एक ओपन एयर साइट और एक केव साइट। केव साइट वो होता है जो पुराने पुराने गुफाएं हैं उसके अंदर अगर कोई एविडेंस मिलता है वो केव साइट हो गया। ओपन एयर साइट हो गया, कोई फील्ड है वहाँ पे आर्कियोलॉजिकल सर्वे हुआ, वहाँ पे खुदाई की गई तो जा कर के हमें कुछ एविडेंस सबूत मिले तो वो ओपन एयर साइट हो गया। तो फ्रांस में ये दो साइट से पता चला और फिर वहाँ से एक निष्कर्ष निकल के आया, एक कंसिक्वेंस निकल के आया कि लोअर, मिडिल और अपर पैलेोलिथिक एज में हिस्ट्री को बांटना चाहिए और फिर जा कर के इसे बांटा गया। अब हम लोग चलते हैं कि ज्योग्राफिकल फीचर्स को देखने के लिए। ज्योग्राफिकल फीचर्स में कहा जाता है कि इंडिया कैसा लैंड है वो जा, वो जरा जानिए। हमने शुरुआत में पूरे के पूरे टोपोग्राफी इंडिया का हम लोगों ने देखा था, पूरे के पूरे कंडीशन हमने देखी थी कि क्यों इंडिया में किस तरीके का परंपरा यहाँ पे क्यों जन्मा, उसके पीछे क्या क्या रीजन है, क्या इसका कारण रहा होगा, तो वो सब पहले लेक्चर में किया हुआ है। उसी बात को यहाँ पे रखा है कि इंडिया में जो pre history Prehistorical Period का जो एविडेंस हमें मिलता है उसका रीजन क्या है। तो Indian landscape is endowed with all the prerequisites, ठीक है। Indian landscape Indian landscape landscape जो है वो हर एक ऐसी स्थिति को को दिखाता है जिससे यहाँ पर हंटिंग गैदरिंग लाइफ शुरुआत की गई होगी। जैसे जैसे यहाँ का क्या जैसे नॉर्दर्न इंडिया में आ गए तो ढेर सारे रिवर्स मिलते हैं, कुछ एरिया में ढेर सारे ग्रासलैंड मिलते हैं जहाँ पे चारा सब इकट्ठा किया जा सकता है। ज़्यादा जंगल मिलता है, जंगल रहने के वजह से यहाँ पे ज़्यादा जानवर होंगे, उसका शिकार होता होगा, पीने के लिए पानी अवेलेबल है, अच्छे मौसम है, ना ही ज़्यादा ठंडी है ना ही ज़्यादा गर्मी है, हर मौसम का यहाँ पे एक समय होता है और वो एक सही तरीके सही तरीका है जीने के लिए। इसलिए यहाँ पे hunting gathering way of life शुरू हुआ। बाद में ढेर सारे हिमालयन हिमालयन स्टोन्स मिलते थे, अरावली के स्टोन्स मिलते थे, ये सब की मदद से, और सेलेसियस स्टोन मिलते थे, ये सब छोटे छोटे टुकड़े हो जाते हैं, ये सब की मदद से टूल्स बनना शुरू हो गए और यहाँ पे लोग टूल्स बना करके आ, क्या करना तो हंट करना शुरू कर दिया। ढेर सारे वाटर बॉडीज अभी हम डिस्कस किया कि वो मिलते थे। वाइल्ड प्लांट और एनिमल फूड यहाँ आसानी से मिल जाता है क्योंकि जंगल ज़्यादा था।
उसके बाद इंडो गंगेटिक एल्यूवियल ट्रैक्ट मिल जाता है। अभी हमने बात किया कि रिवर्स की वजह से फर्टाइल लैंड मिला। जब बाद में हम नियोलिथिक कल्चर में आएंगे, आयरन एज में आएंगे, तो हम जानेंगे कि कैसे हंटिंग गैदरिंग एक एग्रीकल्चरल सोसाइटी में बदल गया। लोग शिकार छोड़ करके एग्रीकल्चर की ओर ज़्यादा झुकने लगे। उसके पीछे क्या रीज़न थी? वहाँ पे इंडो गंगेटिक एलुवियल ट्रैक्ट बहुत काम आया क्योंकि ये बहुत उपजाऊ क्षेत्र था। यहाँ पे लोग, लोगों ने कृषि शुरू की, कृषि के साथ साथ यहाँ पे लोग बस्ती बनाना शुरू कर दिए और फिर एक गांव बना, फिर एक समाज बना और डेवलप्ड नेशन का निर्माण हुआ। तो वो हम आगे बढ़ेंगे। फिर stone age groups occupied the whole the Indian landmass. तो स्टोन एज ग्रुप जो हम देखते हैं, पैलेोलिथिक, मेसोलिथिक, नियोलिथिक, ये सब पूरे के पूरे इंडियन लैंडमास में हम लोगों को दिख जाता है। तो ज्योग्राफिकल फीचर ऑफ इंडिया कुछ इस तरीके का है कि यहाँ पे एक ऐसा टोपोग्राफी है कि यहाँ पे ये सब सोसाइटी पनपा और यहाँ पे वो बहुत ज़्यादा एवोल्यूट भी किया और बहुत ज़्यादा फला फूला भी। अब आगे क्या पढ़ने के लिए phases within the Indian Palaeolithic and dating की बात की गई है। तो हम लोगों ने अभी lower stone age, middle stone age, upper stone age तो हम लोगों ने देखा ही। हल्के में ले तो पाँच लाख साल से, पाँच लाख हो गया ना, हाँ, पाँच लाख साल से लेकर के पचास हज़ार, पचास हज़ार बी सी तक लोअर रहा। मिडल फिर पचास हज़ार से, पचास हज़ार से चालीस हज़ार बी सी तक, बी सी तक रहा। और अपर की बात करें तो फिर चालीस हज़ार से लेकर के दस हज़ार बी सी ई तक ये देखने को मिलता है। ये टाइम पीरियड है, इस चीज़ को तो आप लोग ध्यान में रखें ही, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक, तो हम लोगों ने लोअर, मिडल और अपर देख लिया। अब बात आती है कि लोअर पैलियोलिथिक पीरियड जो था, जैसे ये लोअर पैलियोलिथिक पीरियड जो था, आ, मतलब लोअर पैलियोलिथिक पीरियड जिसे पाँच लाख से पचास हज़ार बीसी तक का जो टाइम था, यहाँ पे जो टूल बनने का ट्रेडिशन था दो तरीके का था। एक पेबल से टूल बनते थे, पेबल समझ रहे होंगे आप लोग, जो नदी से जो पत्थर आती है, जैसे ये नदी बह रही है, नदी बह रही है, ऐसे हिमालय से नदी निकली और यहाँ पे बड़ा बड़ा पत्थर इस हिमालय से टूट करके गिरा। धीरे धीरे क्या होता है, ये घिसते घिसते क्या बन जाता है, छोटे छोटे पत्थर बन जाते हैं। तो ये सब का यूज बाद में टूल बनाने में किया गया, ये पेबल्स टूल हो गए। और जो बड़े बड़े पत्थर का यूज किया गया वो स्टोन टूल हो गए। तो ये सबसे हैंड एक्स बनता था ज़्यादातर, कुल्हाड़ी, हाथ का कुल्हाड़ी, हाथ से यूज़ करने वाला कुल्हाड़ी कुछ ऐसा होता था। अगर मैं एक इमेज बना दूं तो कुछ ऐसा होता था। यहाँ इसको लोग हाथ से पकड़ते थे और यहाँ से क्या करते थे, कट करते थे। किसी भी अगर लकड़ी को कट करना होता था तो यहाँ से ये इसे कट कर देते थे, ऐसे हाथ से पकड़ करके, यहाँ पे हाथ से उसको पकड़ करके लकड़ी को कट कर देते थे। तो ये हो गया, दो तरीके का पत्थर का यूज किया जाता था। तो लोअर पैलियोलिथिक पीरियड में ये बात यहाँ कही गई है। तो पेनिनसुला इंडिया में हैंड एक्स ज़्यादा देखने को मिला है, हाथ का कुल्हाड़ी। उसके बाद जो बात कही गई है वो ये कि लोअर पैलेोलिथिक ट्रेडिशन जो था, लोअर पैलेोलिथिक ट्रेडिशन में लार्ज पेबल्स और फ्लक्स, लार्ज पेबल्स, ये जो पेबल्स हमने देखी, देखा यहाँ पे, वो पेबल्स बड़े-बड़े होते थे, इसका टूल्स बनाया जाता था और उससे चॉपर बनते थे। चॉपर समझ के जैसे आजकल का छुरा हो गया, चाकू हो गया, वो सब चॉपर होता था, ठीक। वो सब, अ, क्या होता था, तो छुरा टाइप का चॉपर बनता था। इसको बनाने का कुछ तरीका था। मैं एक बार आपको, अ, स्टोन कैसे किस तरीके का बना वो मैं आपको एक तरह से एक तरीके से बताता हूँ। जैसे ये पेबल है, बड़े पेबल है, इसे क्या किया गया, इस जगह से काट दिया गया, ठीक, और ये अलग हो गया। ये क्या हो गया, अलग हो गया। अब समझिए यहाँ से ये कट चुका है और ये पार्ट यहाँ से निकल चुका है। ये वाला पार्ट ये हो गया और ये वाला पार्ट ये हो गया। तो जब ये टूटा तो ये जो बीच में ये देख रहे हैं ये एरिया और इसमें ये इधर साइड वाला एरिया, इसमें ढेर बहुत शार्प हो गया, पतला हो गया। और जब ये पतला हो गया तो यहाँ से अगर इस पत्थर को मैं ऐसे रख दूँ, अगर मैं इस पत्थर को ऐसे रख दूँ तो यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, तो लकड़ी को काट सकते हैं। यहाँ से आप लकड़ी को काट सकते हैं। तो यहाँ पे धार जिसको कहते हैं हम लोग, काफ़ी शार्प हो गया और यहाँ से हम लकड़ी को काट सकते थे। तो ये पेबल्स हो गया, ये पेबल्स हो गया। पेबल्स को जब हम कट किए तो ये जो छोटा सा टुकड़ा निकला इसको हम लोग फलक बोलते हैं। हिंदी में लिखें तो फ ल क, ठीक। इंग्लिश में अगर मैं सही तरीके से लिख दूं तो ये हो गया आपका, ये हो गया आपका फलक। फलक। जब किसी पेबल्स का टुकड़ा हम लोग तोड़ देते हैं तो उसे क्या बोलते हैं, फलक बोलते हैं। फलक में भी तेज धार होता है और जो पेबल का बचा हुआ हिस्सा होता है उसमें भी तेज धार होता है और फलक में भी तेज धार होता है, ठीक। अब आप लोग इस बातों को समझ गए होंगे, फलक क्या है और पेबल्स क्या है। वही बात यहाँ पे कहा गया है कि लार्ज पेबल्स और फ्लक्स के टूल्स बनते थे और वो टूल्स अभी हमने बात कही कि ये चॉपर का काम कर रहा है। एक हैंड एक्स हो गया, अगर कोई मसल्स को काटा जा रहा है चॉपर की तरह काटा जा रहा है। एक होता है स्क्रैपर, जब किसी लकड़ी को छिला जाता है किसी चीज़ से तो वो स्क्रैपर होता है। हम लोग छिलते हैं ना, सब्जी को जो छिलते हैं, हाँ, तो उसको हम लोग स्क्रैपर बोलते हैं। तो धार वाले चीज़ से ढेर सारे आ, यूज किए जाते थे और यूज करने का अलग-अलग हथियार बनाया जाता था। तो वो किसका बनता था, लार्ज पेबल्स का, बड़े-बड़े वो पेबल्स जो आते थे उसके, या फिर फ्लक्स, जो पेबल्स से टूटे हुए हिस्सा होता है उसे हम लोग फ्लक्स बोलते हैं।
अब आप लोग ये चीज़ समझ गए होंगे। उससे आपको क्या-क्या बन जाता था, तो चॉपिंग टूल्स बनता था, हैंड एक्स बनता था, क्लेवर्स बनता था, नाइफ बनता था। ये सब, ये सब चीज़ लोअर पैलियोलिथिक पीरियड में हुआ। ये सब चीज़ कब हुआ? लोअर पैलियोलिथिक पीरियड में हुआ, जब फ्लक और लार्ज पेबल से हथियार बनाए गए। जब हम मिडिल पैलियोलिथिक पीरियड में आते हैं तो यहाँ पे हमें ढेर सारे फलक मिलते हैं, सिर्फ फलक। फलक आप लोगों ने समझ लिया है, I hope ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं है। तो फलक जो है, उस फलक से ढेर सारे हथियार आपको मेसोलिथिक पीरियड में देखने को मिलते हैं। सॉरी, मेसोलिथिक नहीं, मिडिल पैलियोलिथिक है तो सब पैलियोलिथिक पीरियड ही। उसमें लोअर पैलियोलिथिक में लार्ज पेबल्स और फ्लक्स के यूज हुए। मिडिल पैलियोलिथिक में फ्लक्स के ढेर सारे हथियार बनाना बनाए, जिसमें पॉइंट वो नोकीला भाला टाइप का बनता था, ये सब टूल्स बनाए गए। जब अपर पैलियोलिथिक एज में आए तो यहाँ पे हमें क्या देखने को मिला, तो पेन, नाइफ, ब्लेड, हाँ ब्लेड बनना शुरू हो गया कब? अपर पैलियोलिथिक पीरियड में। ब्लेड इस यही चीज़ ब्लेड है एक तरीके से, यही सब पत्थर अगर पतला हो गया, ये मानिए पूरा पतला पत्थर है और यहाँ पे तेज धार है, तो ये ब्लेड का काम करता था, तो ये ब्लेड हो गया। इस तरीके से देख रहे हैं किस तरीके से लोअर पैलियोलिथिक, मिडिल पैलियोलिथिक और अपर पैलियोलिथिक में टूल्स धीरे धीरे चेंज होते गए। फिर मेसोलिथिक में और चेंज होते हैं, नियोलिथिक में और चेंज होते हैं, और इस तरीके से काम वर्कलोड घटता है और सारे काम फिर करने के मौका करने का मौका लोगों को मिलता है, तो वो और भी नए टेक्निक को ढूंढते हैं। अब हम बात करते हैं कि कौन सा पत्थर किस समय का है, कौन सा चीज़ किस वक्त का है, हैंड एक्स किस समय का है, वो सब कैसे पता चलता है। ढेर ढेर सारे तरीके हैं। रेडियो कार्बन डेटिंग होता है, ठीक है, पैलियो मैग्नेटिज्म एक प्रकार का है डेटिंग करने का तरीका। सबसे फेमस रेडियो कार्बन है, ये आप लोग याद रखेंगे कि रेडियो कार्बन को कहीं-कहीं सी फोर्टीन के नाम से भी जाना जाता है, तो आप लोग ध्यान रखेंगे रेडियो कार्बन सबसे फेमस तकनीक है। उसके बाद थर्मो ल्यूमिनिसेंस का यूज होता है, उसके बाद पोटेशियम आर्गन डेटिंग का काम होता है, फिर आर्गन आर्गन डेटिंग का काम होता है और यूरेनियम थोरियम डेटिंग का काम होता है। तो ये सब हो गया किस तरीके से हम पता करते हैं कि कौन सा औजार किस वक्त का था या कौन सी चीज़ें किस वक्त की थी। अब जो नेक्स्ट टॉपिक है वो आपको हो गया archaeological record of the Palaeolithic. Palaeolithic period का आर्कियोलॉजिकल रिकॉर्ड की बात कही जा रही है। तो अभी फ्रांस में, अभी हमने पढ़ा ना कि फ्रांस में, फ्रांस में जब ओपन एयर और केव के साइट को ढूंढा गया तो जाके हमें अपर, मिडिल और लोअर पैलियोलिथिक पीरियड के बारे में जानकारी मिली। वही चीज़ यहाँ है कि पैलियोलिथिक साइट दो तरीके का होता है, एक ओपन एयर साइट, एक केव और rock shelter. Cave shelter, rock shelter अभी हमने समझा कि जो साइट हमें गुफा के अंदर मिलती है, जो साइट हमें गुफा के अंदर मिलती है वो हो गया केव साइट, और जो साइट हमें ओपन फील्ड में मिलती है, ओपन फील्ड में, वो हमें हो गया ओपन साइट। ये हो गया ओपन साइट और ये हो गया केव साइट।
इतना ही इसमें जानने के लिए, ज़्यादा कुछ जानने की ज़रूरत नहीं है। जो बात यहाँ लिखी गई है वो है कि various formation processes ranging from true in situ और अनडिस्टर्ब्ड साइट। ढेर सारे साइट ऐसे हैं जहाँ चीज़ें जैसी की वैसी ही पड़ी हुई है, उसमें कोई भी चेंजिंग नहीं आया, वो क्या है, इन सीटू है, मतलब जैसी थी वैसी ही है, कोई परिवर्तन उसमें नहीं आया है। Cave and rock shelter sites occur in hilly areas, और केव और रॉक शेल्टर ज़्यादातर पहाड़ी एरिया में मिलता है जहाँ पे सेडिमेंट्री रॉक पाए जाते हैं, क्योंकि केव वहीं बनेगा जहाँ का रॉक क्या होगा, कमज़ोर होगा। जहाँ का रॉक कमज़ोर होगा वहाँ बनेगा केव, और रॉक कमज़ोर होगा सेडिमेंट्री एरिया में। सेडिमेंट्री, और सेडिमेंट्री कहाँ होगा, तो हिली एरिया में। सेडिमेंट्री रॉक कहाँ होगा, हिली एरिया में। ये सब ज्योग्राफी की बातें हैं, बस इतना जानना था। तो कुछ साइट है केव वाला, वो कहाँ कहाँ मिलेगा, तो मध्य प्रदेश के कुरनूल में मिलेगा, भीमबेटका में मिलेगा, भीमबेटका मध्य प्रदेश में पड़ता है, कुरनूल आंध्र प्रदेश में बन में पड़ता है, और भीमबेटका मध्य प्रदेश में पड़ता है। ये सब जगह पे मिलेगा। इसके लिए इतना ही था। अगले लेक्चर में हम लोग क्या देखने वाले हैं, अभी हम लोगों ने क्या देखा एक बार डिस्कस अगर कर लें तो यहाँ पे नॉमेनक्लेचर कंप्लीट हो गया, birth of prehistory complete हो गया, ज्योग्राफिकल फीचर्स ऑफ इंडिया हम लोगों ने देखा, phase with the Indian Palaeolithic and dating हम लोगों ने देखा, archaeological record of Palaeolithic period हम लोगों ने देखा। तो आज इतना कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग कोशिश करेंगे कि जितने भी पैलेोलिथिक साइट हैं, लोअर पैलेोलिथिक साइट है, मिडिल पैलेोलिथिक साइट है और अपर पैलेोलिथिक साइट है, इसे एक ही वीडियो में ख़त्म करने की कोशिश की जाएगी। उसके बाद उसके बाद बचेगा मेसोलिथिक साइट, उसे एक अलग पार्ट में ख़त्म कर दिया जाएगा। तो तब तक के लिए इतना ही है, धन्यवाद।